नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र दत्त और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. दोस्तों, बात करते हैं श्री कृष्ण की। द्वापर के अवतार श्री कृष्ण, वृंदावन मथुरा के नंदलाल श्री कृष्ण, यशोदा के श्री कृष्ण, महाभारत के नायक श्री कृष्ण। श्री कृष्ण के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं। मेरे साथ हैं श्री कृष्ण कुमार आर्य जी, जो, अ, डीपीआरओ के पद पर हरियाणा सरकार में कार्य करते हैं और इन्होंने एक किताब लिखी है कर्मयोगी कृष्ण। इन्होंने कृष्ण को एक बिल्कुल अलग तरीके से, बिल्कुल अलग तरह से, बहुत से ग्रंथों से इन्होंने जो है, अ, उनका एक तरह से पूरी तरह से उनको निचोड़ा है। उस निचोड़ के बाद श्री कृष्ण की जो भूमिका है उसको कर्मयोगी कृष्ण के रूप में हमारे सामने रखा है। आइए उन पर चर्चा करते हैं, जानते हैं श्री कृष्ण के बारे में कुछ और बातें। अ, कृष्ण जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
धन्यवाद जी, आपके दर्शकों को भी बहुत बहुत नमन और स्वागत उनका भी।
अ, कृष्ण जी, इससे पहले हम दो एपिसोड्स में बात कर चुके हैं। सबसे पहले एपिसोड में आपकी किताब के बारे में बात हुई। अ, पिछले एपिसोड में भी, अ, श्री कृष्ण की बाल लीलाओं की बात हुई, पूतना वध की बात हुई, कालिया वध की बात हुई और आपने बहुत ही वैज्ञानिक तरीके से, बड़े लॉजिकल तरीके से उन चीजों को एक्सप्लेन किया। आज मैं चाहता हूं कि हमारे दर्शकों को पता चले श्री कृष्ण के, अ, बाल्यकाल की बहुत सारी ऐसी घटनाएं हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, बहुत सारी ऐसी लीलाएं हैं जिनके बारे में लोग अक्सर सुनते हैं, लेकिन उनमें कितनी सच्चाई है, लॉजिकली वो बातें क्या थी, कितनी सही थी, हम उन पे बात करते हैं। अ, सबसे पहले तो, अ, कृष्ण जी मैं बात करना चाहूंगा, अ, श्री कृष्ण की बात करूं तो उनकी जो लीलाएं थी उनमें मैं बात करूंगा, अ, अ, गोपियों के बारे में। गोपी प्रसंग बहुत ही, अ, यूं कहें कि, अ, लगभग हर ग्रंथ में उसके बारे में बताया गया है। अक्सर जब भी कभी श्री कृष्ण की बात आती है तो गोपी प्रसंग जो है उसकी चर्चा जरूर होती है। गोपी प्रसंग को बहुत सारे हमारे जो, अ, धार्मिक वक्ता हैं उन्होंने भी या हमारे ग्रंथों ने भी बड़े कामुक तरीके से दिखाया गया है। तो क्या है ये गोपी प्रसंग?
देखिए राजेंद्र जी, ये आज का आपका जो विषय है बहुत ही उम्दा है, बहुत ही अच्छा है और इस विषय को सभी को जानना भी चाहिए और सबको समझना भी चाहिए, क्योंकि केवल जानने मात्र से समझ नहीं आती।
जी।
तो यदि हम गोपी कृष्ण प्रसंग के विषय में, कृष्ण के विषय में जान जाएंगे तो हम कृष्ण के सामने नतमस्तक हो जाएंगे। इतना उत्कृष्ट प्रसंग ये है कि हम व्यक्ति सोच भी नहीं सकता। मैं ये इसके बारे में थोड़ा ये बताना चाहूंगा कि ये सबसे पहले शुरू कहाँ से हुआ।
जी।
महाभारत महर्षि वेद व्यास ने लिखी,
बिल्कुल ठीक।
और वो उसी समय लिखी जिसमें महाभारत में श्री कृष्ण का रोल रहा था, जिसमें श्री कृष्ण के समकक्ष थे।
तो उस महाभारत में गोपी प्रसंग कहीं नहीं है।
बिल्कुल ठीक है।
उसके बाद आई है विष्णु पुराण। विष्णु पुराण में ये प्रसंग दिया तो है, पर पवित्र भाव से दिया है।
जी।
उसके बाद फिर आया है हरिवंश पुराण। हरिवंश पुराण में ये जो प्रसंग है गोपी प्रसंग, उसमें थोड़ी विलासिता की गंध आने लग गई है।
जी बिल्कुल।
उसके बाद आई है भागवत पुराण। भागवत पुराण में कृष्ण के विषय में थोड़ा सा और ज्यादा मिलावट हो गई है। और अंत में जो आई है वो है ब्रह्मवैवर्त पुराण। इस पुराण में तो जैसे कृष्ण के विषय में विलासिता की नदी बह गई है।
बिल्कुल।
इतना मतलब भोंडा प्रदर्शन कृष्ण के विषय में बताया गया है कि आम व्यक्ति उसको सुनना भी नहीं चाहता और बोलना भी नहीं चाहता।
बिल्कुल ठीक है।
तो हालांकि ये जो विषय है कृष्ण के विषय में बहुत लोगों ने बहुत कुछ कहा है।
हम्म।
तो उस समय जो महाभारत में शिशुकाल शिशुपाल होते थे, शिशुपाल ने जिस समय उसके युधिष्ठिर के दरबार में उनके विषय में बातचीत चल रही थी, तो शिशुपाल ने कृष्ण के विषय में बहुत कुछ कहा, बहुत उल्टे सीधे शब्द कहे। उन्होंने गोघाती भी कहा, कंसहंता भी कहा, और भी पता नहीं क्या क्या उन्होंने गालियां दी कृष्ण। परंतु उस समय शिशुपाल ने भी कृष्ण के विषय में कोई वासना मूलक कोई शब्द नहीं बोला। तो मैं ये समझता हूं कि जो हमारा साहित्य बदला गया है, जो बिगाड़ा गया है, वो एक निर्धारित समय अवधि के बाद बिगाड़ा गया है, जिसको हमें सुधारना चाहिए।
बिल्कुल ठीक है।
तो यदि हम गोपियों और गोपियों कृष्ण के विषय में ये सुधार लेंगे तो जो आम लोगों में धारणा बनी हुई है कृष्ण के विषय में, वो निश्चित रूप से बदल जाएगी।
एक छोटा सा सवाल मेरे जहन में आ रहा है कि अगर कृष्ण के करेक्टर को, उनके चरित्र को बिगाड़ कर पेश किया गया, तो उसके पीछे के क्या कारण रहे होंगे?
देखिए, कारण तो इसमें कुछ तो हमारे जो लगभग एक डेढ़ हजार वर्ष पहले हमारे देश के ऊपर अनेक तरह के आक्रमण होते रहे हैं पर वो विषय थोड़ा सा अलग है।
जी।
उस कारण से हमारा पूरा का पूरा साहित्य बिगाड़ दिया गया है। और कृष्ण एक ऐसे महामानव थे जिनके चरित्र पे लांछन लगाना हमारी पूरी मानव सभ्यता और पूरे भारतीयता के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगाना है। तो इसके पीछे ये भी कारण है कि भी इनके जो महापुरुष है, इनके जो पूर्वज है, उनको बिगाड़ दो तो ये जो सभ्यता है अपने आप नष्ट होती चली जाएगी।
जी, हालांकि जो भारत की संस्कृति और सभ्यता है, ये नष्ट होना, मतलब यूँ कहूँगा कि शायद ये कभी नष्ट हो भी नहीं सकती, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारी सभ्यता की जो जड़ें हैं वो बहुत मजबूत है। हम बात कर रहे थे गोपी प्रसंग की, आपने बताया कि कैसे उसको बिगाड़ कर पेश किया गया। अच्छा, ये गोपियां जो थी, गोपियां क्या थी? क्या वो मथुरा की, वृंदावन की कोई लड़कियां थी?
देखिए, गोपियां वैसे बहुत ही सुंदर शब्द है ये।
जी।
इसको कुछ लोग दूसरे तरीके से समझते हैं, देखते हैं, सुनते हैं, तो वो कुछ और तरीके से अपना मनोभाव तैयार तय कर लेते हैं। और यदि हम इनकी वास्तविकता को समझेंगे तो गोपियों के विषय में हम वास्तव में नतमस्तक हो जाएंगे। गो गोपी जो है दो शब्दों से मिलकर गोपी, गोपी, गो हमारी, हमने पहले भी बताया था कि गो गौओं को कहते हैं, गाय को कहते हैं। दूसरा जो गो है वो हमारी इंद्रियां जो हैं उनको भी हम गौ कहते हैं, गो कहते हैं। तो जो व्यक्ति अपनी इंद्रियों के ऊपर नियंत्रण करता है, उनको समझता है, उनको वासना से रहित करता है, उसको गोप, उसको भी गोप कहते हैं। या कोई स्त्री है तो उसको गोपी कहते हैं। तो वो जो गोपियां थी, श्री कृष्ण थे, वो गोपियां कोई चलती फिरती या लड़कियां नहीं थी, वो हमारी इंद्रियां जो थी उसको हमने गोपियां कहा है। अब कृष्ण के विषय में हम जानते हैं कि कृष्ण क्या करते थे। कृष्ण अपनी इंद्रियों की जो वासना, इंद्रियों की, हम आंख हैं, देखते हैं, अच्छा भी देखते हैं, बुरा भी देखते हैं, तो जो बुरा देखते हैं वो एक वासना है। तो जो इंद्रियों की हमारे कान से हैं, मुंह से हैं, बुरा बोलते हैं, अच्छा भी बोलते हैं, पर जो गलत है वो वासना है। तो उसको नष्ट करने के लिए श्री कृष्ण अपनी गोपियों को अपनी इंद्रियों पर सदैव नियंत्रण करते थे और उनके ऊपर किसी भी तरह का वासना का मैल नहीं आने देते थे। ये गोपियां थी, परंतु हमने उनको कुछ और तरीके से बना दिया है जो कि गलत है।
कृष्ण जी, आपने बताया भी जो गोपियां जो थी वो लड़कियां ना होकर हमारी इंद्रियों को गोपियों का रूप दिया गया। लेकिन वृत्तांत आता है बहुत जगह कि सोलह हजार गोपियां थी, तो इसके पीछे का क्या सत्य है?
सोलह हजार गोपियां, देखिए महर्षि गर्ग हुए हैं जो कि यदुकुल के गुरु रहे हैं, कुल गुरु हुए थे। उन्होंने गर्ग संहिता में लिखा है, उसको कोई भी देख सकता है, पढ़ सकता है। मैंने अपनी पुस्तक में कर्मयोगी कृष्ण में उसका वृत्तांत और उसके रेफरेंस डाले हैं सभी के, जो मैं बोल रहा हूँ वो सब के मैंने रेफरेंस डाले हैं। तो उन्होंने गर्ग संहिता में क्या लिखा है कि जो वेद की ऋचाएं होती हैं अब मैंने दो स, दो अर्थ तो बता दिए गोपी के, गो, गो के, एक गाय और एक इंद्रिय।
हम्म। जी।
तीसरा अर्थ गो का क्या होता है, वो होता है वेद की ऋचाएं। वेद की ऋचाएं क्या होती हैं? जो वेद के मंत्र हैं उनको वेद की ऋचाएं भी बोलते हैं।
जी।
तो उनका क्या मानना है कि जो कृष्ण थे वेद की ऋचाओं को पूर्णतः से याद करते थे, उनका मनन करते थे, निधिध्यासन करते थे, अभ्यास करते थे। तो 16,108 जो गोपियां हैं वो वेद के मंत्र हैं। अब हमें यहाँ पे ही समझना चाहिए कि हमारे जो चार वेद हैं उनमें उसका भी थोड़ा सा हमें विस्तार से जानना चाहिए। चारों वेदों में हमारे कुल 20,346 मंत्र हैं। तो उनमें से श्री कृष्ण को 16,108 मंत्र कंठस्थ थे।
वाह, अच्छा।
और वो केवल कंठस्थ ही नहीं थे, वो उनको जीते थे। उनका, उनके अंदर जो विज्ञान छुपा हुआ था उस विज्ञान में हमेशा अन्वेषण करते थे, शोध करते थे, और तभी जाकर के श्री कृष्ण ने इतना अपने आप को प्रबुद्ध बना दिया था कि एक महान वैज्ञानिक के रूप में वो सामने आए। तो 16,108 जो गोपियां थी, 108 जिनको आजकल बना दिया रानियां, गोपियां मतलब कृष्ण की रानियां थी। अब श्री कृष्ण जो है 126 वर्ष तक धरती पर रहे हैं। अगर उनको दिनों के हिसाब में <laughs> जोड़ें तो लगभग चाल, पैंतालीस अड़तालीस हजार दिन बनते हैं।
हम्म।
अब 16,000 रानियां होगी, तो लॉजिकली भी ये चीजें आदमी को सोचनी चाहिए कि यार ये चीजें नहीं है, कुछ ना कुछ और अर्थ होगा जिसका समझना चाहिए, हर किसी को समझना चाहिए।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है। अ, गोपियों के बारे में आपने कृष्ण जी बहुत अच्छे से, बहुत बढ़िया तरीके से हमारे दर्शकों को बताया। इसके अलावा राधा रमण की बात करते हैं, कृष्ण और राधा के प्रेम की बात अक्सर बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारे सभी शास्त्रों में, और मैं यूं कहूं कि लगभग हर आदमी राधा और कृष्ण के प्रेम की बात करता है। तो राधा रमण क्या था? श्री कृष्ण राधा रमण करते थे, एकांतवास करते थे, तो उसके पीछे की सच्चाई भी मैं चाहता हूं कि आप हमारे दर्शकों को जरूर बताएं।
देखिए, राधा रमण भी बड़ा ही रोचक विषय है।
जी।
जिस तरह से गोपियों के विषय में हर आदमी को जानना चाहिए, राधा रमण के विषय में भी जानना चाहिए।
जी।
अब राधा रमण क्या है, दो चीजें हैं इसमें। रमण का मतलब होता है रम जाना,
हम्म।
और राधा क्या है। अब जो 16,108 रानियां, रानियां क्या गोपियां जिनको ऋचाएं हम बोलते हैं, आजकल तो रानियां बना दिया उनको, उनमें से राधा, ये कहते हैं कि राधा भी थी जिसको वो एकांतवास में ले जाते थे।
ऋग्वेद में एक मंत्र आया है, विभक्तारम हवामहे वसो चित्र से राधस्य सवितारम निचक्षसम। इसका अर्थ क्या है कि ये जो ईश्वर है, इसके चाँद सितारे जिनकी आँखें हैं, जो सर्वद्रष्टा है, सब कुछ देखता है, जो सबके अनुकूल कार्य भी करने के लिए उनको प्रेरित करता है, वह ईश्वर सभी के हृदय में विराजमान होकर के उनको उसकी आत्मा, उसकी राधा को एकांतवास में ले जा करके उनको जो दोष हैं उनसे विमुक्त करे। तो मुख्य रूप से मैं इसको सीधा सीधा शब्दों में बताना चाहूँगा कि राधा जो है वो यहाँ पर हमारी आत्मा को बताया है।
जी।
गोपियाँ होगी हमारी इंद्रियाँ, आत्मा होगी हमारी राधा। राधा क्या है? राधा इतनी पवित्र है, शुद्ध है कि अगर गोपियों का जो जो हमारी इंद्रियों के दोष अगर आत्मा पे पड़ने लग जाएँगे, आत्मा उससे मैली हो जाएगी।
हम्म।
तो मैली होगी तो वो जन्म जन्मांतरों में उसका फल भोगने के लिए निश्चित रूप से उसको भोगना पड़ेगा।
बिल्कुल ठीक।
तो श्री कृष्ण क्या थे कि वो अपनी आत्मा को एकांतवास में गोपियों से भी, इंद्रियों से भी दूर रह करके, क्योंकि जब आदमी योग में लीन होता है वो इंद्रियाँ उनके आसपास नहीं रहती,
बिल्कुल ठीक है।
तो केवल आत्मा होती है और आत्मा का सीधा परमात्मा से संबंध होता है और वही रमण होता था। इस, इस अभ्यास के अंदर कृष्ण को खाने पीने तक भी शुद्ध नहीं रहती थी। तो इसलिए ये माना गया है कि श्री कृष्ण अपनी आत्मा के साथ नित्य प्रति सदैव रमण रहते थे, रमण करते थे।
क्या बात है, बहुत खूबसूरत तरीके से आपने राधा रानी जी के बारे में डिटेल बताई। हालाँकि अगर देखा जाए तो लोग उसको एक कैरेक्टर समझते हैं और उनको उनकी प्रेमिका प्रेयसी समझते हैं और उसी के बारे में अक्सर बात होती है, उनके प्रेम की लीलाओं की अक्सर बात होती है। तो चलो श्री कृष्ण की बात करते हैं। जब भी श्री कृष्ण की बात करते हैं तो बांसुरी की बात ना हो, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो कहा जाता है कि जब वो बांसुरी बजाते थे, पशु पक्षी नर नारी, यहाँ तक कि कुदरत उस मतलब इतनी मधुर बांसुरी बजाते थे कि उसको सुनने के लिए आती थी। तो ये बांसुरी क्या थी?
देखिए, आज का जो विषय है आपका वो वास्तव में बहुत बढ़िया है। अभी जो राधा रमन के विषय में था उसमें मैंने जो भी बताया उसमें एक बात अगर हम और जोड़ लें कि श्री कृष्ण जो है वो कभी वासना मूलक नहीं रहे, वो योग मूलक रहे।
जी। बहुत खूब।
क्योंकि हमने कृष्ण को वासना मूलक बना दिया है और उसी का प्रभाव इस पे भी पड़ता है, बांसुरी पे भी। अब बांसुरी क्या कहते हैं कि भाई कृष्ण जो है बांसुरी बजाया करते, गोपियां उसके आसपास आ जाया करती और राधा आ जाया करती, पशु पक्षी आ जाते, गायें आ जाती थी। ये तो बात कुछ हद तक सही भी है कि भाई गायें भी आ जाती थी, वो भी आती, परंतु हमें ये समझना चाहिए कि भाई वो बांसुरी थी क्या। कृष्णदत्त ब्रह्मचारी हुए हैं जो कि जन्म जन्मांतरों के ऋषि हुए हैं। उन्होंने अपनी पुस्तक में लिखा है कि श्री कृष्ण को जो मंत्र याद थे
हम्म।
वो नित्य उनको बोलने का अभ्यास करते थे। वो जहां पर भी थे, रास्ते में हैं, घर पे हैं, गौ चरा रहे हैं, बाहर हैं, खाने हैं, पी रहे हैं, वो सदैव मनन करते थे मंत्रों का, उनका गायन करते थे। और वो गायन करते करते जब आप मंत्रों का गायन करेंगे तो उससे एक नाद उत्पन्न होगा और वो जो नाद होगा वो एक बांसुरी का रूप ले लेता है। उसकी ध्वनि प्रतिध्वनि इतनी विचित्र और इतनी मन लुभावनी होती है कि गौवे भी उसके आसपास आकर के बैठ जाती थी और वो बड़े सात्विक भाव से दूध देती थी। और जिनका दूध का रस, रसस्वादन करने के बाद कोई भी गोप निर्बल नहीं रहा। तो ये जो कृष्ण है वो अब हमने एक गीता उसमें एक भजन भी गाते हैं कि यशोमती मैया से बोले नंद लाला, राधा क्यों गोरी मैं क्यों काला। यानी कि यहाँ पे कृष्ण जिस भी कवि ने ये लिखा है उसमें भी बड़ी अच्छा उसका मान्यता है कि भी उसने कृष्ण ने पूछा अपनी माता से, अब भाई ये शरीर तो काला है और ये जो राधा है आत्मा, हालांकि उन्होंने चाहे किसी भी रूप में समझा हो, ये जो राधा है मेरे अंदर विराजमान है, इस ये तो बिल्कुल ही निष्कलंक है, इसका तो ये तो बिल्कुल ही श्वेत है।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
तो हमें कृष्ण के विषय में उनकी वास्तविकता को समझना चाहिए, जो कि केवल और केवल मात्र हमें अच्छे स्वाध्याय से ही मिल सकती है।
सो दोस्तों, कृष्ण कुमार जी ने श्री कृष्ण के बारे में बहुत खूबसूरती से बहुत सारी चीजें बताई। उन्होंने बताया कि जैसे हम अक्सर श्री कृष्ण को देखते हैं कि लोगों ने उनको वासना मूलक बना दिया है, श्री कृष्ण वासना मूलक ना होकर योग मूलक थे।
कर्मयोगी कृष्ण, इसीलिए शायद इन्होंने अपनी जो पुस्तक है उसका जो टाइटल है वो रखा है कर्मयोगी कृष्ण, क्योंकि इन्होंने बड़ी रिसर्च के बाद कृष्ण के कर्म को, उसके योग को हमारे सामने उजागर करने की कोशिश की है। इसके बाद अगले एपिसोड में हम बात करेंगे श्री कृष्ण के बारे में कि श्री कृष्ण ने कितनी शिक्षा ग्रहण की, कहां कहां शिक्षा ग्रहण की और क्या थी उनकी शिक्षाएं। और अगर आप ये सब देखना चाहते हैं तो देखते रहें Arth Parkash TV. कृष्ण जी, आप हमारे स्टूडियो आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, आपके दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद।